हाँ जी जी, गुड इवनिंग, कैसे हो सब? तो मेरा आज का जो डिस्कशन का टॉपिक है आप सबके साथ के जो हमारा सबसे वीक सब्जेक्ट है, जिसमें हम सबसे कमजोर समझ रहे हैं अपने आप को, जिसमें हमें सबसे कम कॉन्फिडेंस है कि इसमें पास हो जाएंगे या नहीं हो पाएंगे, उसको कैसे पेपर में जाके तीन घंटे में हमने मैनेज करना है ताकि उस पेपर में हम थोड़ा सा अपने आप को टेंशन फ्री एग्जाम में लेकर जाएं और उसमें अपनी तरफ से किस ट्रिक के साथ अपने आप को पास करने की कोशिश करवाएं। तो ये चीज जो है मैं आपको समझाने लगा हूं, उसके लिए सबसे पहले आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, फिर मैं आपको मेन स्क्रीन पर लेकर आऊंगा जहां पे मैंने सारा आपको लिख कर समझाया हुआ है। लेकिन मेरे से सबसे पहले एक एग्जांपल को समझो जरा। आपके पास फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल ले रहा हूं, वो चीज आपकी प्रैक्टिकल में भी काम आएगी, थ्योरी में भी काम आएगी, लेकिन मेरी तरफ से एक एग्जाम्पल है वो जिसमें मैं आपको समझाने लगा हूं थ्योरी की एग्जाम्पल लेकर। आपका कोई थ्योरी का सब्जेक्ट है, थ्योरी के सब्जेक्ट में फॉर एग्जाम्पल आपके ट्वेंटी चैप्टर्स हैं, ठीक है। मान लो आपके पास जो बुक है उसमें ट्वेंटी चैप्टर्स हैं। अब आप कैसे पढ़ते हो? आपकी आपकी ये कोशिश होती है कि पहले मैं छोटे चैप्टर्स कर लूं, या आप ये टारगेट रखते हो कि मेरा एक चैप्टर हो गया, आज मैंने तीन चैप्टर करने हैं, आज मैंने दो चैप्टर करने हैं। आपके पास टारगेट मिल जाता है कि कौन से चैप्टर्स को पहले करना है, कौन से बाद में करना है। तो इसका मतलब आपके वो सब्जेक्ट में, आपकी बुक में चैप्टर्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं आपको वो सब्जेक्ट कंप्लीट करने में, कि बुक को डिवाइड कर दिया चैप्टर्स में। ऐसे ही है ना। अगर मैं बोलूं कि टेक्स्ट तो वही रहने दो, सारे टॉपिक्स वही रहने दो, बस ये हटा दो कि जो बुक है वो चैप्टर वाइज बनाई जाए, ऐसे ही सारे टॉपिक्स लिख दो, ऑर्डर वाइज लिखो चाहे, लेकिन कोई चैप्टर का नाम ना दो। ओवरऑल बुक जो है वो हमारा एक ही चैप्टर है मान लो, तब आपको पढ़ने में कैसे लगेगा? आपको लगेगा कि इसको कैसे टारगेट सेट करें, पूरी बुक एक ही चैप्टर है, ये तो बड़ा बोरिंग है पढ़ना। तो चैप्टर वाइज टारगेट मिलता है तो पढ़ने में मजा आता है ना। बस ऐसे ही पेपर में जाके आपके जो तीन घंटे हैं, अब मेरी बात को समझो जरा, आपके जो तीन घंटे हैं आपको उसको टारगेट बना के चलना है। मेरी बात को ध्यान से सुनना। अब आपके जो तीन घंटे हैं मींस आपके पास 180 मिनट्स हैं, प्लस 15 मिनट आपके पास स्टार्टिंग में एक्स्ट्रा है पेपर को रीड करने के लिए, ठीक है। तो आपके पास 180 मिनट्स मतलब 60 60 मिनट के जो तीन सेशन हो गए आपके पास। इसके अलावा 15 मिनट आपके पास स्टार्टिंग में आपको पेपर पहले दे दिया जाता है, क्वेश्चन पेपर। ये बात क्लियर है ना। अब इसका मतलब जो हमारा जो फर्स्ट सेशन है, जो हमारा फर्स्ट सेशन है उसमें हमारे पास 15 मिनट्स जो एक्स्ट्रा है प्लस 60 मिनट्स हमारे पास, मैंने उसको फर्स्ट सेशन का नाम दे दिया है। हमारी कोशिश ये रहनी चाहिए कि इस 15 मिनट में जो स्टार्टिंग वाले 15 मिनट्स हैं मेरे पास, मैं उसमें कम से कम ये सर्च कर लूं कि मैं कौन सा पेपर का एरिया पहले अटेम्प्ट करूं जिसमें मैं 25 मार्क्स की अचीवमेंट कर सकूं। अब यहां पे वर्ड मैंने क्लियरली लिखा हुआ है 25 मार्क्स की अचीवमेंट। एक होता है पेपर को अटेम्प्ट करना कि मैंने 40 मार्क्स का अटेम्प्ट कर दिया, ठीक है, डिफरेंस है। अटेम्प्ट किया, मैंने 40 का अटेम्प्ट किया लेकिन उसमें मुझे आए 25। तो आपकी कोशिश होनी चाहिए मैंने 25 मार्क्स गेन करने हैं। आपके पास 15 मिनट पहले ये डिसाइड करने के लिए कि कौन से एरियाज, कौन से क्वेश्चंस आप पहले उठाओगे, चाहे आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है चाहे आपका थ्योरी का सब्जेक्ट है, ताकि आप अपने जो 25 मार्क्स हैं वो गेन कर सको। अब आपको एक टारगेट मिल गया कि पहले सेशन में मेरा इतना टारगेट है। अब जो आपका दूसरा सेशन है 60 मिनट्स का, अब उसमें तो आपके पास 15 मिनट्स एक्स्ट्रा रीडिंग के नहीं है, लेकिन हम अपनी तरफ से कोशिश करें कि जैसे हमारा सेकंड सेशन स्टार्ट होना है तो उसमें 15 मिनट में हम फिर से प्लानिंग पर लगा लें, क्योंकि देखो फर्स्ट सेशन में हम सबसे इंपॉर्टेंट एरियाज जहां जो हमें सबसे ज्यादा अच्छे आते होंगे हर बच्चा वही पहले करेगा। अब दूसरे में जो सेकंड हमारा एक घंटे का सेशन है उसमें अब थोड़ा सा मतलब मिडिल रेंज वाले क्वेश्चंस आ जाएंगे जिनको हम बहुत ज्यादा अच्छे से शायद नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन करना तो है ही है, पास होने की तो पूरी कोशिश करनी है। तो 15 मिनट लगाकर हमने ये पूरी कोशिश करनी है कि जो सेकंड सेशन के 15 मिनट प्लस 45 मिनट्स, क्योंकि इसमें हमारे 15 मिनट्स हमें 60 में से निकालने पड़े, ऊपर तो 15 एक्स्ट्रा थे स्टार्टिंग में दिए गए थे, लेकिन यहां पे हमने 60 में से 15 अलग कर दिए, मैंने 45 अलग कर दिए। अब 45 मिनट्स मैंने अटेम्प्ट पे लगानी है कि मैं 20 मार्क्स गेन कर सकूं, मेरी अचीवमेंट 20 मार्क्स की हो सके। यहां पे मैंने 20 मार्क्स इसलिए रखे हैं क्योंकि अगर मैं 20 मार्क्स गेन करने की कोशिश सेकंड सेशन में करूंगा, क्योंकि उसमें थोड़े से मेरे पास टेक्निकल क्वेश्चंस हाथ में रह जाएंगे, सबसे इजी या सबसे मुझे अच्छे आते होंगे उसमें मैंने उसको मैंने पहले सेशन में अटेम्प्ट कर लिया होगा। तो यहां पर भी मैंने 15 मिनट्स ही रखे हैं और 45 मिनट्स आपका पेपर अटेम्प्ट करने के लिए रखे हैं। अब उसके बाद जो हमारा थर्ड सेशन है उसमें मैं ये समझूंगा कि शायद हमने खाली बैठना है, हमें लगता है कि जो जितना आता था वो तो हम कर चुके हैं, लेकिन अब क्या करें या क्या ना करें, है ना, ये सिचुएशन है। अब इसमें 20 मिनट्स में जो आपका थर्ड सेशन है उसमें 20 मिनट्स आप पूरा दिमाग लगाओ कि कुछ तो ऐसे एरियाज होंगे जो अभी भी शायद आपको हल्के फुल्के कुछ ना कुछ जिनके बारे में आप लिख पाओ या सॉल्व कर पाओ, ठीक है, डिपेंड करता है प्रैक्टिकल का पेपर है या थ्योरी का। ट्वेंटी, ट्वेंटी मिनट्स लगाकर पूरा दिमाग लगा दो कि कौन सा एरिया अटेम्प्ट करूं, क्योंकि अब आपके पास 60 में से 20 आपने वो ढूंढने में सोचने में लगा दिया, तो 40 मिनट्स आपके पास अटेम्प्ट करने के लिए बचेंगे। तो अब आपने इसमें कोशिश करनी है कि आप 15 मार्क्स, 15 नंबर, 15 मार्क्स आप अचीव कर सको।
तो पहले सेशन में आप कोशिश करो कि मेरे 25 नंबर मिल जाएं मुझे, मैं अचीव कर लूं। दूसरे सेशन में कोशिश करो कि 20 मार्क्स मुझे मिल जाएं। थर्ड में कोशिश करो मुझे 15 मार्क्स मिल जाएं। 15 को ढूंढने के लिए, प्लान करने के लिए आपने 20 मिनट्स लगा दिए, अब 40 मिनट्स में उसको अचीव करने की कोशिश करो। तो ऐसे आपके 60 मार्क्स मैंने लिखा है कि आप अचीव कर लो। देखो अगर मैं ये बोलूं कि तीन पेपर्स में ओवरऑल एग्रीगेट हमें 150 चाहिए, हर पेपर में 50-50 अपना ही आ जाए, है ना, एक दूसरे में ना देखें, 50-50 अपना ही ले लें, तो भी हमारा ग्रुप क्लियर हो जाता है। तो यहां तो मैंने फिर भी 60 रखे हैं अचीवमेंट, ये 60 की अटेम्प्ट नहीं है, मैंने गेन का रखा है। अगर आप 2-4 मार्क्स कहीं से कम भी ले लेते हो तो भी हमारा यहाँ पे पा, पास होने का तो आराम से 40 प्लस तो 20 मार्क्स ऊपर हो गए हैं 40 से। अगर आपका कोई सब्जेक्ट ज्यादा स्ट्रांग है, हो सकता है आप उसमें ज्यादा मार्क्स ले रहे हो, तो इसमें अगर आप पासिंग मार्क्स पे भी आ जाते हो इस सब्जेक्ट में तो भी आपका ग्रुप क्लियर हो सकता है। लेकिन ये चीज जो है ये उस एग्जाम्पल के साथ रिलेट करो जैसे मैंने आपको पहले बताई ना कि पूरी बुक आपका एक ही चैप्टर हो या अलग-अलग चैप्टर हो, तो जो साइकोलॉजी है चीज को पकड़ने की वो हमारी चेंज हो जाती है। तो ये चीज के साथ आप हर अपने एक-एक घंटे को प्लान करके चलोगे और पूरी स्पीड के साथ अटेम्प्ट करोगे, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज आपको आपके वीक पेपर में पास होने में पूरी हेल्प करेगी। अब बाकी आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करते रहो, ताकि मैं रोज आपके लिए नए-नए आइडियाज, नए-नए आपको टेक्निक्स बताता जाऊं, ताकि इस बार हम अपने एग्जाम में पास होकर जोड़ें। तो चलिए ऑल The Best सभी बच्चों को, मिलता हूं कल दोबारा नेक्स्ट वीडियो में, आपके कमेंट्स की वेट करूंगा। Thank you so much.